व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सब? जैसे कि आपको पता है वॉश बेसिन से क्या होता है, कभी कभी पानी लीक करने लग जाता है और ये जो पीवीसी पाइप फिटिंग होती है, हमें लगता है इस पाइप से लीकेज हो रहा है या इस पाइप में कहीं क्रैक आ गया है। ये देखिए मैं चेक करवाता हूँ आपको। अभी मैंने जो है इसको चालू किया है तो उसके बाद देखिए, ये देखिए यहाँ से देखिए पाइप से जो है पानी नीचे की तरफ गिरने लग गया, वो भी बहुत तेज़ पानी गिर रहा है। मतलब तो हमें सोचते हैं पीवीसी जो कनेक्शन ये वाला जो पाइप जा रहा है इसमें कहीं क्रैक आ गया है या इसका जॉइंट कहीं से लूज़ हो गया। ये देखिए मैं ऊपर से आपको दिखाता हूँ, तो देखिए पता नहीं चल पा रहा अभी कि ये पानी लीक कहाँ से कर रहा है। इसके लिए क्या है, जो मिक्सचर लगा हुआ है जो वॉश बेसिन पे, इसको हमें खोलना पड़ेगा। उसके बाद हम इसको सही तरीके से चेक करेंगे कि आखिर में प्रॉब्लम आ कहाँ से रही है। आप इसको घर पे बहुत ही आराम से आसानी से कर सकते हैं। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये देखिए अभी इसमें देखिए पानी बहुत तेज़ लीकेज कर रहा है, जो पीवीसी ये जो कनेक्शन जा रहा है। तो सबसे पहले दोनों को तो जो पीवीसी कनेक्शन जॉइंट है इनको दोनों को हम खोल लेते हैं। इसको बंद कर देता हूँ मैं। देखिए दोनों पाइप को अभी देखिए यहाँ से मैंने नीचे से यहाँ से खोल रहा हूँ। तो ये देखिए इस तरह इन दोनों को जो भी आपका, क्योंकि ये दो मिक्सचर है तो एक गर्म पानी का है एक ठंडे पानी का है, तो इन दोनों को क्या करना है, सबसे पहले खोल लेना है। जो वॉश बेसिन में गर्म और ठंडा पानी दोनों जाता है। तो ये देखिए इसको यहाँ से ऐसे, ये अब यहाँ से मैंने खोल लिया इसे, और खोलने के बाद देखिए ऊपर यहाँ से पानी लीक हो रहा है। तो अभी ऐसे पता नहीं चल पा रहा कि पाइप से लीकेज है या जो मिक्सचर है उसके जॉइंट से जो उसका लैग है कि वहाँ से लीक कर रहा है। तो अब इसको जो है यहाँ से देखिए बड़े आराम से आप पिलास से इसको पकड़ के हल्का सा ये देखिए घुमाएंगे तो ये देखिए यहाँ से खुल गया। इस तरीके से दोनों को जो भी दोनों पीवीसी कनेक्शन पाइप्स हैं इन दोनों को इसी तरीके से जो है हमें खोल लेना है। ये देखिए ये एक हमारा जो है, तो ये देखिए हमारा पाइप यहाँ से खुल गया है और इसी तरह दोनों को खोल लेना है। ये देखिए इसको खोला है, लेकिन इसमें भाई कहीं कुछ मतलब दिक्कत नहीं लग रही कि इसके जॉइंट पे कहीं क्रैक आया हो या जॉइंट से पानी लीक कर रहा हो। तो जो मिक्सचर लगा हो, जो टोटी लगी हो, शायद उसके लैग से पानी लीक कर रहा है। तो दोनों पाइप को पहले क्या करना है, खोल लेना, उसके बाद मिक्सचर को हमें वॉश बेसिन से अलग करना है, जो टोटी लगी हुई है ये देखिए। अब इसी तरीके से दूसरे को भी खोल लेते हैं बहुत आराम से। देखिए आप इसको पिलास से पकड़ के ऐसे करेंगे तो ये देखिए अब दोनों जब टोटी है देखिए हमारे खुल गया। मिक्सचर को देखिए यहाँ पे जो वॉश बेसिन में मिक्सचर लगा था उसको बाहर निकाल लिया। अब देखिए मैं आपको इसको चेक करने का तरीका बताता हूँ। और डायरेक्ट इसको जो है पीवीसी कनेक्शन पाइप को देखिए इसमें फिर दोबारा जॉइंट किया। अब हम इसको खोलेंगे। ये देखिए ये जो C PVC pipe connection fitting है इसमें से लीक नहीं कर रहा है, जो मिक्सचर का जो टोटी का लैग है जहाँ पे इसका जॉइंट है ये वहीं से ही लीक होने लग गया है, ठीक है। और हम सोच रहे थे कि ये पाइप से दिक्कत है और पाइप को भी आपने एक दो बार बदला हुआ लेकिन इसका सॉल्यूशन नहीं मिला हुआ आपको। तो देखिए बहुत ही सिंपल तरीका मैंने आपको बता दिया। इस तरीके से इसको खोलने के बाद आप इस तरीके से इसको चेक करेंगे तो देखिए मिक्सचर का जो लैग है उसमें जो है ये लीकेज आ रही है। तो यहाँ पे देखिए पानी कितनी तेज़ी से लीक कर रहा है, मतलब कि अगर एक दो घंटे के लिए खोल दिया जाए तो आपकी पूरी टंकी कह सकते हैं कि भाई खाली हो जाएगी। तो ये देखिए फ़िलहाल जो है मैंने आपको बता दिया कि प्रेशर देखिए इस तरीके से जो है इसका यहाँ पे लैग लीक कर रहा है, ना कि C V C P V C pipe leak कर रहा है, ठीक है। उसके बाद देखिए टोटी को जो है इसके मिक्सचर को देखिए हमने दोनों को खोल लिया है, जो भी इसके दोनों लैग थे, दोनों लैग को खोलने के बाद अब ये देखिए इसको हम एक दोबारा एक बार चेक करते हैं। इसका पहले देखते हैं कि जॉइंट मतलब कहाँ पे है। एक बार फिर दोबारा देखिए इसमें टाइट कर देता हूँ मैं कनेक्शन को। अब इसके बाद देखिए पानी को जो है हम ऑन करेंगे यहाँ से, और ये देखिए यहाँ से ऑन करने के बाद ये देखिए आप कितना मतलब तेज़ी से पानी यहाँ पे लीक कर रहा है। ये जो है बीच से फट गया है जो इसका लैग है, तो यहाँ से जो है पानी बहुत ही ज़्यादा लीक कर रहा है। क्या होता है मिट्टी या जंग लगने से या कभी-कभी टोटी लूज़ होने से भी ऐसा हो जाता है। तो ये देखिए फ़िलहाल अब क्या करना है, कुछ नहीं करना है, एम सील लेनी है भाई, दस रुपये की आपको मार्केट में कहीं से भी एम सील मिल जाएगी। दोनों एम सील को जो है बढ़िया तरीके से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद ये जो इसका एक लैग है जहाँ पे ये पानी लीक कर रहा था, इसी को वहाँ पे जो है हमें ये देखिए इस तरीके से जो है इसको यहाँ पे हमें लगा देना है अच्छे तरीके से जहाँ पे पानी लीक कर रहा था। और आधे घंटे के लिए, आधे या एक घंटे कह सकते हैं, आधे घंटे में टाइट हो जाता है, सूख जाता है। आधे एक घंटे के लिए जो है इस पर लगा देना है, इसे छोड़ देना है ताकि ये सूख के हार्ड हो जाए। उसके बाद देखिए फिर दोबारा सेम वैसे ही मिक्सचर में इसके लैग को देखिए हम कस देते हैं, ठीक है। ले, ले, दोनों लैग को लगाने के बाद इसको जो है अब ये देखिए दोबारा इसी हम वॉश बेसिन में जो है मिक्सचर को ये यहाँ पे इसको इस तरीके से सेट कर देते हैं। ये देखिए अब ये देखिए ये इसके अंदर फिक्स हो चुका है। अब नीचे से जो है हमें C P V C connection जो पाइप था उसको बस खाली यहाँ पे टाइट कर देना है। ये देखिए यहाँ पे अब वो हमारा जो दोनों लैग थे वो दोनों लैग इसमें लग चुके हैं। ये देखिए अब इसको बस क्या करना है हमें यहाँ पे ये देखिए इसको दोनों को हमें टाइट कर देना, वार्सल लगा के, और यहाँ पे जो है मिक्सचर को फिक्स कर देना ताकि ये हिले ना। ये देखिए हमारे जो दोनों है टाइट हो चुके हैं। और ये देखिए अब C P V C connection को जो है टोटी में यहाँ पानी के लिए चालू कर देते हैं, गर्म और ठंडे के लिए। अब इन दोनों पाइप को हमें पहले लग रहा था कि पाइप में लीकेज है, लेकिन मैंने आपको दिखाया ना उसके लैग में लीक कर रहा था, जिससे बिना खोले आप इसको चेक नहीं कर पाएंगे। इसी तरीके से पता लगेगा। देखिए गर्म ठंडे में दोनों मिक्स कर देते हैं। आधे घंटे बाद अब ये देखिए मैं आपको ऑन करके दिखा देता हूँ, दोनों यहाँ से भी उधर से भी गर्म ठंडा दोनों। ये देखिए, ये देखिए इसको इस तरफ से ऑन किया तो ये देखिए इधर भी पानी का प्रेशर अच्छा आ रहा है, और इधर देखिए गर्म की साइड से ऑन किया तो देखिए दोनों साइड से पानी अब ऑन हो चुका है और पानी बिल्कुल भी लीक नहीं कर रहा। भाई वीडियो अच्छा लगे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब।